सिद्धार्थ शुक्ला के निधन से पहले टूटे हुए थे आसिम रियाज। क्या उन्हें था बुरे संदेश का अंदेशा? निधन की खबर सुनते ही बिखर गए आसिम। सिद्धार्थ के शव के साथ मौजूद हैं हॉस्पिटल में। आखिर क्या है पूरी खबर, चलिए जानते हैं डिटेल में। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं bollywood spy. Bigg Boss thirteen के विनर सिद्धार्थ शुक्ला के निधन की खबर ने पूरे टीवी और फिल्म जगत को सन्न कर दिया है। और अब सिद्धार्थ के साथ नजर आ चुके बिग बॉस सीजन थर्टीन में आसिम रियाज ने जब ये खबर सुनी तो वो सदमे में हैं और खबर सुनते के साथ ही वो हॉस्पिटल पहुंचे हैं, जहां सिद्धार्थ का शव मौजूद है, जहां वो लगातार हॉस्पिटल में ही नजर आ रहे हैं। इसी के साथ बता दें कि सिद्धार्थ शुक्ला की निधन की खबर सामने आने से पहले हमने एक अजीब सा आसिम रियाज का इंस्टाग्राम पोस्ट देखा, जहां आसिम रियाज ने लिखा है, मुझे नहीं पता मैं आज इतना क्यों टूटा हुआ महसूस कर रहा हूं। वर्कआउट कर रहा हूं लेकिन कोई फ्लो नहीं है। हजारों बार ऐसा महसूस हो रहा है कि वो मुझे मारना चाहते हैं। कोई एहसास नहीं बचा है। हर कोई आज शोहरत और पैसे के पीछे भाग रहा है। आपको पता है मैं क्या कहना चाहता हूँ। आसिम रियाज की ये पोस्ट हर किसी को हैरान कर दे रही है। ऐसा लग रहा है कि आसिम रियाज को किसी बुरी खबर का आभास पहले से ही होने लगा था। इसके बाद ही उनका एक और पोस्ट हमें देखने को मिला, जहां उन्होंने सिद्धार्थ को सोशल मीडिया के जरिए भी श्रद्धांजलि दी है, जहां उन्होंने सिद्धार्थ के साथ पिक्चर्स को शेयर किया है और इसी के साथ उन्होंने लिखा है, I am gonna meet you in heaven brother, RIP Sidharth Shukla. Well, Asim Riaz और सिद्धार्थ शुक्ला ने भले ही बिग बॉस के घर में खूब लड़ाइयाँ की हो, लेकिन एक वक्त पर अच्छे दोस्त भी थे। दोनों के बीच हमें एक अलग ही कनेक्शन देखने को मिला। वेल, हम उम्मीद करते हैं कि इस मुसीबत की घड़ी में भी आसिम रियाज अपने आप को संभाल सके और सिद्धार्थ के परिवार भी अपने आप को संभाल सके। खैर, bollywood spy के पूरी टीम की तरफ से सिद्धार्थ शुक्ला को भावपूर्ण श्रद्धांजलि। टीवी की दुनिया की खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।